हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी यूट्यूब चैनल में। तो जैसे आज हमारा थर्ड डे डे थर्ड है, आपको बताइए कि जो ट्वेंटी डे स्ट्रेटजी हमारी चल रही है मैथ्स का, हमने जितना भी एफ डबल ए और वी एल डब्ल्यू का सिलेबस कंप्लीट करना है इसमें थ्रू एम सी क्यू। तो आज इसका डे थर्ड है, थर्ड वीडियो आपको जिसमें मैंने ट्राइंगल्स का टॉपिक जो है वो कंप्लीट करवाया है। तो ट्राइंगल्स के ऊपर मोस्ट इंपॉर्टेंट एम सी क्यू हमने डिस्कस किए हैं। टेन एम सी क्यू जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में पूछे जा रहे हैं वो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखना है, अच्छी लगे तो like और share कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलते हैं सीधे वीडियो पे बिना टाइम वेस्ट किए और करते हैं एक एक क्वेश्चन को सॉल्व। हाँ जी, तो थोड़ा सा ट्राइंगल्स के बारे में जानेंगे पहले, थोड़ा ट्राइंगल की बैकग्राउंड लेके उसके बारे में आगे इसी के रिलेटेड क्वेश्चंस करेंगे। देखो ट्राइंगल सबने पढ़ा हुआ, बिल्कुल इजी टॉपिक होता है। अब इसमें क्या most of the time types के ऊपर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। टाइप्स आपको पता है तीन टाइप्स होती है ट्राइंगल की। एक इक्विलेटरल ट्राइंगल होती है, अब इसको एक्सप्लेन नहीं करूंगा मैं क्योंकि आपको सब पता है ट्राइंगल्स के बारे में। डायरेक्ट इनमें क्या पैरीमीटर और एरिया बेस्ड जो क्वेश्चंस होते हैं उनको हम सॉल्व करेंगे। एक बार सिर्फ एक बार फार्मूला देख लेंगे। अगर इक्विलेटरल ट्राइंगल का आपको फार्मूला पूछा होगा तो आपका एरिया पूछा होगा तो उसका फार्मूला क्या रहेगा आपके पास, ये वाला under root three by four A square. A square आपकी जो साइड होती है ट्राइंगल की, ठीक है। और अगर हाइट के लिए पूछा होगा, हाइट किसी ट्राइंगल की पूछी होगी, उसका होता है under root three by two A, ठीक है। हाइट के लिए अगर हाइट पूछी होगी इक्विलेटरल ट्राइंगल की। पैरीमीटर की बात करें, पैरीमीटर आपको सिंपल सी साइड्स का साइड को प्लस करना होता है, मतलब A plus A plus A, कोई भी ए तीन साइड्स होंगी इक्विलेटरल ट्राइंगल की, उनको प्लस करना होगा, और या थ्री इंटू ए। अब चलते हैं आइसोसेलेस ट्राइंगल पे। देखो आइसोसेलेस ट्राइंगल को ये भी क्वेश्चन अभी इसके बेसिस पे भी करवाऊंगा क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अगर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आते हैं तो इसी बेस इसी टाइप के क्वेश्चन आएंगे। इसमें देखो एरिया पूछा है आइसोसेलेस ट्राइंगल का। एरिया आइसोसेलेस ट्राइंगल को कैसे निकालना है हमें, सिंपल साइड्स पता होंगी तो एरिया हम आराम से निकाल सकते हैं। Area B by four under root of four A square minus B square, ये फार्मूले आपको रटने पड़ेंगे। हाइट अगर आइसोसेलेस ट्राइंगल की पूछी होगी तो one by two four A square minus B square. अब ये ट्राइंगल मेरे को बताना नहीं पड़ेगा कि कौन सी इक्विलेटरल ट्राइंगल कौन सी होती है आइसोसेलेस, जिसकी दो साइड्स इक्वल होती हैं, दो एंगल, इसकी तीनों साइड्स इक्वल, तीन एंगल। उसके बाद अगर इसका पैरीमीटर पूछा होगा तो पैरीमीटर इसका भी सेम, दो साइड्स, क्योंकि दो साइड्स इक्वल होती हैं तो A plus A plus B, इसका मतलब जो पैरीमीटर बनेगा आइसोसेलेस ट्राइंगल का ट्वाइस ए प्लस बी बनेगा। इसके बाद आती है थर्ड टाइप हमारे ट्राइंगल की, स्केलन ट्राइंगल, जिसकी कोई भी साइड कोई भी एंगल इक्वल नहीं होता। इसका एरिया पूछा हो तो इसको हीरोइन फार्मूला, जो हीरोइन फार्मूला लगाते हैं वो उससे हम निकालते हैं। वो क्या फार्मूला होता है, देखो S, S minus A, S minus B, S minus C under root. अब एस क्या होता है, एस होता है इसमें हमारा पैरीमीटर, जो एस की वैल्यू निकालते हैं वो तीनों साइड्स को प्लस करके A plus B plus C को टू से डिवाइड करना होता है। एस की वैल्यू मिल गई, मिली जैसे हमें तो फिर हम एरिया निकाल सकते हैं। तो इस टाइप का भी क्वेश्चन लिया हुआ आगे पेपर में पूछा गया है क्वेश्चन, तो वो भी डिस्कस करेंगे। अब आते हैं एक right angle triangles. Right angle triangle सबसे ज़्यादा क्वेश्चन इसके ऊपर बनते हैं और ईजी भी होता है, बट अब बहुत मतलब इसको आप आराम से कर सकते हो। देखो area one by two base into height या बेस इंटू इसको हाइट को परपेंडिकुलर भी बोल देंगे, ठीक है। राइट एंगल अगर कोई ट्राइंगल होगी तो ये वाले इसकी परपेंडिकुलर होगा, ठीक है, ये हाइपोटेन्यूज होगा, ये बेस होगा। इसमें पेरीमीटर पूछा जाए तो इसका क्या, P plus B plus H, H height, ये परपेंडिकुलर और ये बेस, ठीक है। अब इसको आपको अगर इसका हाइपोटेन्यूज निकालनी होगी वो कैसे होता है, under root of P square plus B square, perpendicular square base का स्क्वायर। इसको पाइथागोरस थ्योरम भी बोलते हैं। मैंने इसके ऊपर एक और लेक्चर बनाया हुआ था जब स्टार्टिंग में हमने उस उसमें मैंने पूरा कवर किया गया, वो भी मेरे यूट्यूब चैनल में अपलोड है चैनल लेक्चर, आप वहाँ से भी देख सकते हो। तो ये आ, सारे जो है फॉर्मूले इसके बेसिस पे हम सारे क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे। थोड़े मोटे और भी इसमें बहुत सारे कॉन्सेप्ट होते हैं, एक दो कॉन्सेप्ट और बताता हूँ। देखो बाकी आप मैं इसमें ज़्यादा कुछ नहीं बताने वाला। अब आप आपको पता है सिमिलैरिटी ऑफ ट्राइंगल्स की अगर बात करेंगे हम, सिमिलैरिटी ऑफ ट्राइंगल्स। अब सिमिलैरिटी ऑफ ट्राइंगल्स के लिए हमें तीन आ, तीन इनको क्राइटेरियाज होते हैं जिनसे हम इनको सिमिलर बता सकते हैं। आपको पता ही है, जब पेपर में पूछे तो नहीं जाएंगे बट ऐसे बता रहा हूँ। एंगल एंगल होता है आपका, साइड एंगल साइड होता है और साइड साइड साइड। ये हमारी होती है ट्राइंगल को सिमिलर बताने की, कॉन्ग्रुएंट बताने के लिए आपको ये वाले। बाकी इसमें कुछ और भी प्रॉपर्टीज़ होती है ट्राइंगल की, तो मुझे लगता है सबको पता ही होगा, इसलिए हम डायरेक्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। क्वेश्चन में जो जो अगर कुछ एक्स्ट्रा चीज़ क्वेश्चन सॉल्व करते टाइम बतानी पड़ी तो वो मैं साथ साथ में बताता जाऊँगा। तो अब डायरेक्ट चलेंगे हमारे क्वेश्चन पे। तो अब आपकी मैं क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व करता हूँ। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर वन, बिल्कुल ईजी क्वेश्चन है, आपको ईजी लग रहा होगा बट ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। आप क्वेश्चन पेपर कोई भी पिछला अगर आपके पास प्रीवियस ईयर्स को देखोगे तो आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, सेम ऐसे ही मिलेंगे। अब पेरिया perimeter of equilateral triangle is 45 centimetre दिया हुआ और इसका एरिया निकालना। तभी मैंने आपको फार्मूले पीछे करवाए कि अगर फार्मूले आपको याद होंगे तो आराम से आप निकाल सकते हो। देखो पेरीमीटर आपको दिया है, पेरीमीटर का फार्मूला मैंने आपको बताया था क्या था, थ्री ए। तो अगर पेरीमीटर, अगर साइड हमारे पास ए होती है तो पेरीमीटर क्या आएगा, थ्री ए। अब थ्री जो ए है वो हमारे पास पेरीमीटर दिया हुआ है फोर्टी फाइव सेंटीमीटर दिया है। यहाँ से हमने साइड निकालनी है तो forty five divide by three करेंगे तो कितना आएगा, फिफ्टीन। हमारे पास साइड मिल गई फिफ्टीन सेंटीमीटर। अब हमने एरिया, एरिया के लिए मैंने आपको फार्मूला क्या बताया था पीछे, अब अभी आपको थोड़ी देर पहले, root three by four A square. कुछ नहीं, अब मिल गई हमें वैल्यू ए की, तो हमें इसमें पुट करनी होती है root three by four into fifteen का स्क्वायर। फिफ्टीन का स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा, टू टू फाइव और under root three by four. तो इसको अगर सिंप्लीफाई और तरीका अगर लिखने का तो इसको ऐसे लिखेंगे two two five under root three by four.
स्क्वायर सेंटीमीटर में आपका एरिया निकल जाता। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर वन। बिल्कुल इजी क्वेश्चन था, बट कैलकुलेशन होती है इसमें, तो आपको पेपर में देखने को मिल सकता है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड पे। देखो ये क्वेश्चन इसमें आइसोसेलेस ट्राइंगल के लिया हुआ है, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। कहते हैं perimeter of an isosceles triangle is thirty two while its equal sides together measures eighteen centimetre. Isosceles triangle आपको पता है दो साइड्स उसकी क्या होंगी, इक्वल होंगी। और ये जो दो साइड्स हैं क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अगर हम चलते जाएंगे, मतलब ए प्लस ए ये दिए हुआ हमारे पास एटीन सेंटीमीटर दोनों को मिला के, मतलब अगर हमने ए निकालनी, ट्वाइस ए जो है हमारे पास वो एटीन है, ए साइड एटीन बाई नाइन टू, तो ये क्या आएगा नाइन, मतलब दो साइड्स हमारे पास जो होंगी वो एक नाइन और नाइन, ठीक है। हमें क्या बोला है, फाइंड द थर्ड साइड, हमें थर्ड साइड निकालनी है। तो थर्ड साइड हमें पता नहीं है, जो चीज़ हमें निकालनी होती है उसको क्या करेंगे, लेट एक्स, ठीक है। थर्ड साइड को अगर हम एक्स लेते हैं, अब क्या बोला, पेरीमीटर, पेरीमीटर ऑफ पेरीमीटर आपको पता ही है ट्राइंगल का सिंपल सी बात है, पेरीमीटर होती है सारी साइड्स को प्लस करना। अगर एक साइड हमें थर्ड एक्स ली है, दो हमें जो दी हुई है A plus A means two A, इनका पेरीमीटर दिया हुआ है थर्टी टू, ठीक है। अब देखो यहाँ से हमें क्या पता चलेगा, एक्स प्लस, अब ये दोनों साइड्स जो थी टू ए वो हमारे पास कितना था, मैंने अभी आपको बताया था एटीन, ठीक है। तो ये eighteen equals to thirty two, X की वैल्यू यहाँ से निकल जाएगी, थर्टी टू में से एटीन को माइनस करेंगे, एक्स आएगा फोर्टीन सेंटीमीटर। तो ये थी हमारी third side, same question paper में आया हुआ क्वेश्चन है। तो एक्स थर्ड साइड हमने, और अगर एक एक साइड पूछी होगी तो आपको मैंने स्टार्टिंग में बता दिया कि दोनों साइड्स की जो वैल्यू होगी वो नाइन नाइन होगी, ठीक है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। देखो ये वाला क्वेश्चन है, question number three, find the area of triangle whose sides are twenty six centimetre, twenty eight और थर्टी सेंटीमीटर। इसमें क्या होता है, एरिया ऑफ ट्राइंगल, अभी साइड्स गिवन, इसका एक और फॉर्मूला होता है बट वो लेंथी फॉर्मूला होता है। इसको कैसे हम सॉल्व करेंगे, देखो ये आपकी ए आ गई, ये बी, ये सी, इसको हम फॉर्मूला अगर लगाएंगे हीरोन्स फॉर्मूला, ठीक है, हीरोन्स फॉर्मूला से इसको सॉल्व करेंगे। फॉर्मूला क्या होता है आपका, एस, एस माइनस ए, अभी आपको मैंने पीछे पढ़ाया था, एस माइनस बी और एस माइनस सी, ठीक है। अब देखो एस आपको मैंने पहले ही बताया था, एस जो होता है वो सेमी पेरीमीटर जिसको बोलते हैं, वो क्या होता है, A plus B plus C divide by two. तो करो इसको, अगर प्लस करेंगे twenty six plus twenty eight plus thirty, इसको करेंगे हम twenty six plus twenty eight plus thirty divide by two, ये बनता है हमारे पास eighty four divide by two forty two. इसका मतलब एस की वैल्यू हमें मिल गई। अब एस की वैल्यू आपको यहाँ पुट करनी है, एक बार इनको भी इंडिपेंडेंटली आप सॉल्व कर लो तो वैल्यू डायरेक्ट यहाँ पे पुट करना है। अब देखो S minus A, S minus A यहाँ से अगर हम निकालते हैं S minus A, S minus A कितना निकलेगा, forty two minus twenty six, S minus S minus B अगर करेंगे तो forty two minus twenty eight, और एस माइनस सी की वैल्यू भी निकाल दो फोर्टी टू माइनस थर्टी, ये कितना आएगा आपके पास sixteen, forty two minus twenty eight आएगा तो ये आएगा फोर्टीन, और थर्टी करेंगे तो ये आएगा ट्वेल्व। आगे ये भी वैल्यू मिले, ये भी, ये भी, डायरेक्ट फार्मूला में पुट करो। ये फार्मूला बना हमारे पास फोर्टी टू, एस की वैल्यू फोर्टी टू थी, एस माइनस ए की वैल्यू सिक्सटीन, फिर आ गया फोर्टीन, फिर आ गया ट्वेल्व। अब इसको आप सॉल्व करके आप आंसर निकाल सकते हो। सॉल्व करने का बिल्कुल सिंपल सा तरीका होता है, अगर आप अंदर अंदर से इनको पहले ब्रेक कर दो, ठीक है, ब्रेक करो, पेयर्स को बाहर निकालो, अंडर रूट को। देखो फोर्टी टू को अगर करेंगे तो अगर मैं सिक्सटीन इंटू नहीं फोर्टीन इंटू थ्री करता हूँ, फोर्टी टू आएगा, फोर इंटू फोर करेंगे, फिर अगर इसको मैं सेवन इंटू टू करता हूँ और इसको फोर इंटू थ्री करता हूँ, ठीक है। अब देखो यहाँ से एक पेयर क्या बना, फोर और फोर, फोर बाहर निकल जाएगा, फिर ये थ्री, ये थ्री, आपका ये भी थ्री बाहर निकल जाएगा। वैसे ही अगर यहाँ से फोर्टीन को मैं और ब्रेक करूँगा, सेवन इंटू टू, तो ये सेवन और सेवन ये भी बाहर निकल जाएगा, फिर ये टू, ये वाला टू, ये भी बाहर निकल जाएगा। तो ऐसे सबके पेयर बना के आप मल्टीप्लाई करके इसका जो स्क्वायर रूट आंसर निकल आएगा वो आएगा आपके पास three seventy, three thirty six square centimetre. तो ये इसका एरिया निकलेगा। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था, सिर्फ कैलकुलेशन करनी है आपको, ठीक है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। तो क्वेश्चन नंबर फोर क्या बोल रहा है, the sides of a triangle are in the ratio, अब रेशो में दी हुई है one by two is to one by three is to one by four. If perimeter fifty two है then the length of smallest side, smallest side की हमें लेंथ निकालनी है। आपको गिवन साइड्स क्या है, गिवन साइड्स आपको पता है साइड्स दिए हुए one by two is to one by three is to one by four. इनको पहले सिंपल आप कन्वर्ट कर दो, आ, इसको जो फ्रैक्शन में दी हुई है इनको सिंपल साइड्स में बना दो, ठीक है। अब कैसे इसको बनाने का, इसका एलसीएम ले लो। एलसीएम आपको पता है ट्वेल्व आएगा सबका। अगर ट्वेल्व एलसीएम, एलसीएम इनका अगर लोगे आप ट्वेल्व आता है, साइड पर रफ करके देखोगे ट्वेल्व को इसके साथ क्या करना होता है, डिवाइड ऊपर मल्टीप्लाई, डिवाइड करके आएगा सिक्स आएगा ऊपर मल्टीप्लाई सिक्स, इसके साथ आएगा तो ऊपर थ्री के साथ फोर तो ऊपर फोर, और फोर के साथ थ्री तो ऊपर थ्री। तो साइड्स क्या आ गई हमारे पास सिक्स, फोर और थ्री, ये आ गया रेशो। अब अब क्या करना है, लेट करो साइड्स को, साइड्स ऑफ ट्रायंगल, जैसे सिक्स एक्स मान के चलो, four x and three x. अब पेरीमीटर दिया हुआ है, पेरीमीटर, पेरीमीटर कितना दिया है आपके पास, 52 सेंटीमीटर दिया है। सिंपल क्वेश्चन बन गया आपका। पेरीमीटर आपको पता ही है, सम ऑफ ऑल साइड्स, छः चार दस और तीन थर्टीन, तेरह x equals to fifty two centimetre, ठीक है। अब 52 सेंटीमीटर, अब एक्स की क्या आएगी वैल्यू, 52 डिवाइड बाई 13, तो एक्स आ, आ गया हमारे पास 4। अब एक्स की वैल्यू यहाँ पे पुट करते जाओ, देखो सिक्स एक्स, साइड्स थी हमारे पास फोर एक्स और थ्री एक्स, सिक्स एक्स करेंगे तो सिक्स इंटू फोर करेंगे ट्वेंटी फोर, फोर इंटू फोर करेंगे सिक्सटीन और थ्री इंटू एक्स करेंगे तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। तो स्मॉलेस्ट साइड अगर पूछी गई तो आपकी 12 आएगी और लार्जेस्ट साइड पूछी गई तो आपकी 24 आएगी। ये तीन की तीन साइड्स हमारी निकल आई। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 5 पे। देखो क्वेश्चन नंबर 5 क्या बोल रहा है, if area of an equilateral triangle is x, area क्या दिया हुआ x and its perimeter is y. तो क्वेश्चन के साथ साथ लिखते जाओ। क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्राइंगल, आपको मैंने अभी बताया एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्राइंगल क्या है, ये फॉर्मूला होता है। अगर ये एक्स है और पेरीमीटर, पेरीमीटर क्या होगा थ्री ए, अगर ये वाई है, ठीक है, यही बताया क्वेश्चन, पेरीमीटर इज वाई। उसके बाद पूछा है then which one of the following is correct. ये कुछ इक्वेशंस दी हैं, इनमें से आपने पूछना है कौन सी करेक्ट है। तो इसको अगर मैं इक्वेशन 1 मान लेता हूँ, यहाँ से मैं अगर वैल्यू निकालनी हो थ्री ए ए, ए की वैल्यू यहाँ से निकालूंगा तो वो क्या आएगी वाई बाई थ्री। ये इक्वेशन सेकंड बन गई हमारी ए की वैल्यू। अब सेकंड को फर्स्ट में पुट कर दो, सेकंड को जब फर्स्ट में पुट करेंगे तो क्या बनेगा हमारे पास, देखो ए की वैल्यू यहाँ पे पुट कर दो, under root three into y by three का whole square divide by four equals to x. ये बनी हमारे पास इक्वेशन जब हमने पुट किया। इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे, देखो अंडर रूट थ्री इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या आएगा y square divide by nine divide by four equals to x. अब एक्स को अगर और वैल्यू निकालनी होगी, 9 नीचे आ जाएगा, ऊपर क्या बचेगा under root three into y square divide by nine into four, ठीक है। अब हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए इसमें वैल्यू किसकी चाहिए हमें वाई की, क्योंकि y, y square, y square पूछा ऑप्शन में, ठीक है। क्या बन रहा है, अब एक साइड तो हमारे पास वाई स्क्वायर आ गया, वाई स्क्वायर आने के लिए इसको डिवीजन में आना पड़ेगा, अगर इसको हम इधर शिफ्ट करेंगे, ठीक है। अगर अंडर रूट थ्री को डिवीजन में लाते हैं हम, देखो एक्स क्या बनेगा हमारे पास is equal to y square upon nine under root three into four, ठीक है। इसको और सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या बनेगा x equals to y square upon, इसको हम लिख सकते हैं three under root three into four. और थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या आएगा, फोर इंटू थ्री की मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेल्व अंडर रूट थ्री। अब इसको इस साइड मल्टीप्लाई कर दो तो क्या बनेगा y square equals to twelve under root three x, ठीक है। Y is equal to twelve under root three x. तो देखते हैं इसमें कौन सा है, इसमें ऑप्शन ए बनेगा आपका, option A part twelve under root three. इसको सॉल्व करके ये वाला इक्वेशन आएगा एक्स स्क्वायर। एक सेकंड, ठीक है, तो ऑप्शन में आपको फोर थर्टी टू दिया है। फोर थर्टी टू कैसा आ रहा है देखो, ये इक्वेशन हमारे पास अगर बन गई है तो इसको क्या करेंगे, स्क्वेयरिंग बोथ साइड। अगर स्क्वायर बोथ साइड करेंगे तो क्या आएगा ये y raise to power four equals to four thirty two x square, ये आपका स्क्वेयरिंग, तो ये वाई की पावर फोर रहेगा यहाँ पे, ये वाला ऑप्शन आपका ए पार्ट एक्स स्क्वायर यहाँ पे बन जाएगा फोर थर्टी टू। ठीक है, तो ये था क्वेश्चन नंबर फाइव। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। देखो ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है, in a triangle the angles are in the ratio three five और seven, name the type of triangle. Name बताना है कौन सी टाइप की ट्राइंगल बनेगी। अब आपको देखो आ, इसमें क्या दिया, एंगल्स दिए हुए हैं आपको। एंगल्स का रेशो क्या है, three is to five is to seven. तो लेट कर लो इनको एंगल्स आपके क्या हो जाएंगे, थ्री एक्स, फाइव एक्स और सेवन एक्स। अब आपको क्या बोलना है, name the type of triangle. Triangle की टाइप बतानी है हमें, तो हमें कैसे, अगर हम आ, इसको देखते हैं यहाँ पे, आपको पता है एंगल्स, ट्राइंगल के एंगल्स का सम कितना होता है, one eighty, one eighty degree. ये तो सबको पता है एंगल सम प्रॉपर्टी होती है, angle sum property of a triangle. ठीक है, वन एटी ये कितना होगा, फाइव तीन एट और ये fifteen, fifteen x is equal to one eighty degree, और एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, one eighty divided by fifteen, fifteen one ज़ार टू इधर चला जाएगा थ्री, तो फिफ्टीन टू ज़ार थर्टी, तो ये कितना बन जाएगा ट्वेल्व। ठीक है, वन और टू ट्वेल्व। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, ट्वेल्व। डालो एक्स की वैल्यू यहाँ पे, थ्री एक्स, फाइव एक्स और सेवन एक्स, ये हमें ट्राइंगल्स की साइड्स का दिया था। तो देखो एंगल्स दिए थे थ्री एक्स, अगर ये डालेंगे तो थर्टी सिक्स, फाइव एक्स की वैल्यू ट्वेल्व डालेंगे तो ये कितना बनेगा हमारा, फाइव इंटू ट्वेल्व, वो बनेगा सिक्सटी, और सेवन में डालेंगे तो एट्टी फोर। तो ये सारे लेस देन नाइन्टी है, आपका मतलब एक्यूट एंगल ट्राइंगल्स होगी। तो ऑप्शन ए पार्ट इसका आपका राइट आंसर रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। देखो ये भी बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन पूछा है, in a triangle P Q R is if P Q equals to six centimetre, P R equals to eight centimetre. ये डायग्राम आपको खुद ड्रॉ करनी है, आपको क्वेश्चन में ही पता चल जाता है कि डायग्राम कैसे। क्यू एस दिया हुआ है three, three centimetre. If P S is the bisector, P S क्या है, bisector of angle P Q R, what is the length of Q R. अब यहाँ से पकड़ो पी एस is bisector, कोई ना कोई एक ट्राइंगल आप बना लो, जैसे मान के चलो ये मैंने बना दी पी क्यू आर, ठीक है, पी एस एक बाइसेक्टर है, ठीक है, पी एक बाइसेक्टर। अब इसमें दिए क्यू और एस, क्यू एस ये थ्री दिया हुआ है, ठीक है, और ये पी क्यू इसकी भी आपको वैल्यू दी हुई है सिक्स, और पी आर की वैल्यू दी हुई है एट, एट सेंटीमीटर, ठीक है। हमें ये वाली साइड पूछी है, what is the length of क्यू आर पूरे की पूछी है, लेकिन पूरे की पूछने के लिए इस सारी साइड को निकालने के लिए पहले हमें ये साइड भी पता होनी चाहिए, तो पहले हम एस आर निकालेंगे। अब आपको देखो अगर पी एस जो है वो बाइसेक्ट कर रहा है, बाइसेक्ट करता है तो ट्राइंगल की एक प्रॉपर्टी है, अगर एंग-, देखो यहाँ पे बताया इसने एंगल क्यू पी आर को, तो एंगल क्यू पी ये वाले एंगल को बाइसेक्ट कर रहा है यहाँ पे, तो ये एक प्रॉपर्टी के अगर ये बाइसेक्ट करता है तो प्रॉपर्टी क्या बोलती है कि Q S upon S R, जो हमारी Q S upon S R जो होगी वो कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स की इक्वल होगी, तो पी क्यू अपान रेशो इनका इक्वल होता है, P Q upon P R. ये ट्राइंगल की आपको प्रॉपर्टीज पढ़ी होंगी आपने। अब सिंपल सी वैल्यूज़ यहाँ पे पुट कर देनी। देखो इसकी वैल्यू हमारे पास थ्री है, एस आर की वैल्यू कितनी है, एस आर हमें निकालना है, पी क्यू की वैल्यू हमें सिक्स पता है और इसकी एट पता है। सिंपल से करो, एट इंटू क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, eight into three twenty four divide by six, इसको एस आर की वैल्यू हमारे पास निकल जाएगी, तो फोर, एस आर कितना निकला हमारे पास फोर। अब देखो एस आर पूछा था हमें, एस आर ये फोर निकल गया, हमारे पास क्या पूछा है क्यू आर, पूरी वाली ये वैल्यू पूछी हुई है, पूरी वैल्यू, तो थ्री प्लस सेवन हमारे पास क्या आएगा, three plus four equals to seven, तो ये कितना आ गया हमारे पास सेवन, ऑप्शन बी। चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट। देखो ये क्वेश्चन है, in a triangle A B C angle A equals to ninety, angle C fifty five और ए डी जो है परपेंडिकुलर है बी सी के, what is the value of angle B A D, ठीक है, angle B A D. Diagram आपको जैसे जैसे बोला है वो वो बनानी। एंगल ए नाइन्टी है, ऐसे कोई डायग्राम बन रही होगी इसकी जहाँ पे एंगल ए जो है वो नाइन्टी डिग्री दिया हुआ है। और क्या बोला है, एंगल सी फिफ्टी फाइव है। अगर मैं ऐसे डायग्राम बनाता हूँ तो एंगल सी जो हमारा रख लो ये A B C, angle C fifty five degree है, ठीक है। और क्या बोला है, A D perpendicular to B C, A D जो है बी सी के परपेंडिकुलर है, परपेंडिकुलर आपको पता है नाइन्टी डिग्री एंगल बनाता है। अब आपने what is the value of B A D, angle B A और बी ए डी, उसकी वैल्यू निकालनी है आपको। देखो निकालनी कैसे एंगल आपको, आ, इसमें सिंपल सी आपको एंगल सम प्रॉपर्टी लगानी पड़ेगी पहले एंगल बी फाइंड करने के लिए, ठीक है। एंगल बी फाइंड करने के लिए क्या हो, होता है आपका, angle A plus angle B plus angle C लेता हूँ मैं, वो वन एट्टी डिग्री के बराबर है। दो एंगल्स पता है, ninety degree plus fifty five degree plus angle B, C भी फिफ्टी फाइव है और ये नाइन्टी, वो वन एट्टी हो जाएगा। नाइन्टी प्लस फिफ्टी फाइव वो कितना होगा आपके पास, देखो नौ और पाँच हो गया वन फोर्टी फाइव, हाँ वन फोर्टी फाइव, ठीक है। अब हम करेंगे वन एट्टी में से वन फोर्टी फाइव को माइनस कर देंगे तो वो कितना आएगा, एंगल बी हमारे पास आ जाएगा थर्टी फाइव डिग्री। तो ये थर्टी फाइव डिग्री बच गया हमारे पास। अब ये हमें थर्टी फाइव मिल गया। अब देखो ये वाली ट्राइंगल का पूछा हुआ है, बी ए डी ट्राइंगल, ये वाली पूछी है। इस ट्राइंगल के लिए हमारे पास दो एंगल तो हमें मिल रही है, एक ए भी मिला हुआ है, एंगल ए कितना है नाइन्टी डिग्री, और एक दूसरा हमारे पास थर्टी फाइव डिग्री भी मिल गया, एंगल बी भी। अब हम एंगल बी ए और डी निकालना है। देखो एंगल बी ए डी निकालने के लिए कैसे, डी पार्ट अगर निकालना होगा कैसे, बी ए डी एंगल, तो इसमें हमें क्या करना है, एंगल एक तो मिला हुआ है नाइन्टी यहाँ से ए प्लस एंगल आ, ये निकाला हमने thirty five degree plus angle B A D, ये हो जाएगा वन एट्टी के बराबर। इसको सॉल्व करोगे nine ninety plus thirty five one twenty five, ठीक है, one twenty five plus angle B A D equals to one eighty. अब वन एट्टी में से वन ट्वेंटी फाइव को माइनस करेंगे तो एंगल जो बी ए डी होगा हमारा फिफ्टी फाइव डिग्री आ जाएगा, सी पार्ट, ठीक है। बिल्कुल डायग्राम जैसे जैसे क्वेश्चन में बोला है वैसे वैसे आपको पता है एंगल सम प्रॉपर्टी लगाते जाना है। एक एंगल अगर कोई मिसप्लेस होता है वन एट्टी के बराबर तीनों का सम होता है, उसमें से वन एट्टी में से माइनस करके तीसरा एंगल आप फाइंड कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर नाइन, देखो सिंपल क्वेश्चन है। Sides of a triangular field are length fifteen, twenty, twenty five metre long respectively. Find the cost of the sowing seeds in the field at the rate of rupees five per square kilometre per square metre. अब ऑप्शन आपके देखो, अब sides of a triangle fields length, sides क्या क्या दी हुई है, फिफ्टीन मीटर, ट्वेंटी मीटर और ट्वेंटी फाइव मीटर। पहले हम चेक करेंगे एरिया निकालने के लिए क्या रही राइट एंगल ट्राइंगल है या नहीं। आपको दिख रहा हो, अगर, अगर पाइथागोरस थ्योरम मैं लगाता हूँ तो वो क्या बोलती है, हाइपोटेन्यूज का square is equal to base square plus perpendicular square. सिर्फ चेक करने के लिए कि बेस और, अब हाइपोटेन्यूज आपको पता है लॉन्ग साइड होती है, अगर पच्चीस का स्क्वायर करता हूँ मैं वो कितना आता है सिक्स ट्वेंटी फाइव। इनको दोनों को चेक करो, इक्वल्स टू बेस का स्क्वायर पंद्रह का स्क्वायर प्लस बीस का स्क्वायर, ये आएगा टू टू फाइव और ये फोर हंड्रेड, इसको प्लस करेंगे तो सिक्स ट्वेंटी फाइव मीन्स कि सिक्स ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब राइट एंगल ट्राइंगल है, ये क्या है, राइट एंगल ट्राइंगल है। अब इसका एरिया, एरिया आपको मैंने पहले ही बताया था, area of right angle triangle one by two base into altitude, या आपको परपेंडिकुलर बता सकते हो, वन बाई टू बेस कितना इसका फिफ्टीन और अल्टीट्यूड ट्वेंटी, ठीक। इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा टेन और ये वन फिफ्टी। इसका मतलब जो एक एक के लिए आप, आपको कितने के लिए फाइंड करना था, यहाँ पे क्वेश्चन में सीड्स फॉर दी आपको करना है फाइंड इसका रेट रेट एक का कितना है, find the cost of sowing seeds for the field at the rate of rupees five, हाँ रुपीज़ फाइव, ठीक है। तो वन फिफ्टी के लिए कितना आपका, वन फिफ्टी के लिए आएगा आपका, अगर एक के लिए फाइव है तो वन फिफ्टी के लिए कितना आएगा, वन मीटर वन मीटर स्क्वायर के लिए रुपीज़ फाइव, वन फिफ्टी के लिए फाइव से करेंगे तो कितना आएगा, सेवन फिफ्टी रुपीज़, ठीक है, रुपीज़ सेवन फिफ्टी। तो ये ऑप्शन कौन सा आपका, ए पार्ट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन था ये आपका। चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन और आज का लास्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर टेन देखो, if the side of an equilateral triangle is increase by sixty percent, sixty percent से कोई साइड जो है इक्विलेटरल ट्राइंगल की इंक्रीज हो रही, then what percent by will the area increase, उसका एरिया कितने परसेंट से इंक्रीज होगा, ठीक है। ऑप्शन आपके सामने है। ये बहुत लेंथी क्वेश्चन बनता है अगर इसको कैलकुलेशन से किया जाए, अगर इसके लॉन्ग मेथड से किया जाए, बट इस अगर ऐसे क्वेश्चन आए तो इसमें एक सिंपल सा फॉर्मूला बनता है, जब भी आपको परसेंटेज पूछी हो, परसेंटेज इंक्रीज पूछी हो तो, ठीक है, परसेंटेज इंक्रीज इन एरिया, जब भी परसेंटेज इंक्रीज इन एरिया पूछी हो तो इसका एक फॉर्मूला है, twice of A plus A square by hundred percent, इतनी इंक्रीज होती है। सिंपल सा एक फॉर्मूला याद रखना। अब यहाँ पे देखो, sides of an equilateral triangle is increase by sixty percent, तो इसका मतलब ए की वैल्यू हमें सिक्सटी मिल गई है, ठीक है। डायरेक्ट वैल्यू पुट कर दो, two into sixty plus sixty का स्क्वायर डिवाइड बाई हंड्रेड और परसेंट। अब इसको ओपन करेंगे तो क्या आएगा, सिक्सटी टू ज़ार वन ट्वेंटी, और इसको करते हैं सिक्सटी का स्क्वायर कितना होता है, thirty six hundred divide by hundred, ये दो जीरो कट जाएंगे, one twenty plus thirty six कितना आ गया, one fifty six percent answer. Simple सा क्वेश्चन था, बिल्कुल कुछ नहीं, वरना अगर कैलकुलेशन से करेंगे तो फिर इसको अगर लॉन्ग मेथड से करना होगा वो बहुत, उसमें एरिया निकालना पड़ेगा पहले one by A root three by four into A का स्क्वायर आपको निकालना पड़ेगा, फिर उसके बाद इसमें इंक्रीमेंट डालनी पड़ेगी, फिर उसके बाद आपको मतलब बहुत लेंथी प्रोसेस ही है। तो शॉर्ट में तरीका इसका यही वाला एक फॉर्मूला है, जब भी परसेंटेज इंक्रीज आपने एरिया में निकालनी हो, ठीक है। तो ये थे आज के जो भी ट्राइंगल्स पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो मैंने कवर कर दिए। दस क्वेश्चन पेपर में पूछे गए हैं क्वेश्चन, इसमें से पाँच से सात क्वेश्चन पेपर में और जो दूसरे वो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में आने के चांसेस हो सकते हैं क्वेश्चन पेपर में। तो वीडियो अगर एंड तक देखी हो तो वीडियो को like और चैनल को सब्सक्राइब और share कर दिया करो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में वैसे ही जैसे हमारी स्ट्रेटजी चल रही है ट्वेंटी डेज़ तक आपको रेगुलर बेसिस पे वीडियो देखने को मिलेंगी। वीडियो को like कर दिया करो, share कर दिया करो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो को देखिए, खुश रहिए, गुड बाय।